नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं AFC Times. बात करेंगे bigg boss 18 की। दोस्तों, bigg boss 18 के वीकेंड के वार में एक इवेक्शन हो चुका है। वो इवेक्शन हुआ है नायरा बनर्जी का। नायरा बनर्जी का इवेक्शन हो चुका है और नायरा बनर्जी घर से बाहर जा चुकी हैं। घर से बाहर जाने के बाद मीडिया उनसे इंटरव्यू करती है, उनसे पूछती है बहुत सारी बातें, काफी उदास दिखाई दे रही हैं। वहां पर उन्होंने बहुत सारी बातें बताई कि भाई bigg boss की बायसनेस को बताया कि रजत के ऊपर काफी भड़की है और उन्होंने Top 3 और Winner का नाम भी बता दिया है। रजत के ऊपर काफी नाराज दिख रही थी वहां पर, क्योंकि रजत ने ही उनको नॉमिनेट किया था। तो दोस्तों देखते हैं कि क्या-क्या बात हुई नायरा बनर्जी से और नायरा बनर्जी ने क्या जवाब दिए हैं। नायरा बनर्जी से पहला प्रश्न पूछा जाता है कि आप इतनी जल्दी घर से इविक्ट हो गई, इसमें आप क्या कहना चाहेंगे? तो वो कहती हैं कि टोटली अनफेयर हुआ है, क्योंकि घर के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें मुझसे पहले निकलना चाहिए था। वो कुछ कर भी नहीं रहे हैं, लेकिन फिर भी उनको घर के अंदर रखा गया है। उससे ज्यादा तो मैं कर रही थी, पहले उन्हें बाहर आना चाहिए था, तब मुझे बाहर आना चाहिए था, तो मैं उनसे अच्छा कर रही थी, तो मतलब टोटली अनफेयर हुआ है। तो ये बात तो सही है कि यहाँ पर बग्गा जी हैं, सारा हैं, जो कि कुछ खास करते नजर नहीं आ रहे, लेकिन bigg boss ने वहां पर नायरा को ही निकाल दिया। उसके पीछे कई कारण है, क्योंकि नायरा ने जिस तरीके से वहां पर शुरुआत में एक चीज बोली थी कि एपिसोड बन गया, वो सारी चीजें, मतलब कुछ लोग रो दिए, कुछ लोग लड़ दिए, तो बोली एपिसोड बन गया। तो इस बात को लेकर bigg boss काफी नाराज हुए थे और शायद यही कारण रहा है कि नायरा बनर्जी के फुटेज नहीं दिखाए गए एपिसोड्स में और इस समय नायरा बनर्जी को घर से बाहर कर दिया गया। अगला क्वेश्चन किया जाता है कि घर में आपके किसके सबसे साथ अच्छी बॉन्डिंग थी, कौन ऐसा था जिसके साथ आप सारी बातें शेयर करती थी? कहती हैं मेरी सभी के साथ अच्छी बॉन्डिंग थी, लेकिन अगर सबसे अच्छा बॉन्ड देखा जाए तो मेरा शहजादा के साथ था। आ, मैंने बाहर आकर देखा, मुझे पता चला कि हमारे बारे में ज़्यादा कुछ नहीं दिखाया गया है, जबकि हम लोग काफ़ी मस्ती किया करते थे। तो यहाँ पर मस्ती की बात कर रही हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि बाहर वही चीज़ें दिखाई जाती हैं कि लड़ाई झगड़ा करो, कंटेंट दो, कुछ इस तरीके का कंटेंट ही दिखाया जाता है, मौज मस्ती कर रहे हो, बहुत ज़्यादा वो चीज़ें नहीं दिखाई जाती bigg boss पे। अगला क्वेश्चन पूछा जाता है उनसे कि एक बार bigg boss ने आपको चिढ़ाया था और ये भी कहा था कि एपिसोड बन गया, उसके लिए क्या कहेंगे आप? वो एपिसोड वाली बात जो है पूछी जाती है इनसे, तो कहते हैं कि आ, मैंने वो मजाक मजाक में कह दिया था, मुझे नहीं पता था आ, कि मतलब bigg boss इस चीज़ को लेकर के नाराज हो जाएंगे। मुझे भी पता है कि घर पे कैमरे लगे हैं, सारी चीज़ें रिकॉर्ड हो रही हैं, तो मैं ऐसा जानबूझ के मैंने मजाक मजाक में कहा था, लेकिन bigg boss ने उसको सीरियसली ले लिया और वो इसी चीज़ को लेकर के मुझे चिढ़ा रहे थे। तो यहाँ पर ये बोलती नजर आ रही हैं और उसी का बहुत बड़ा कारण है कि जो इतनी जल्दी एविक्शन भी हुआ है इनका। अगला इनसे क्वेश्चन किया जाता है कि अविनाश ने जो जो गेम खेल रहा है उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? तो कहती हैं अविनाश पहले बहुत अच्छा खेल रहा था, लेकिन जिस तरीके से अब वो करने लगा है वो बहुत ही गलत है। और राशन टास्क में जिस तरीके से उसने सारी चीजें करी वो उसको नहीं करना चाहिए। उसने लोगों के इमोशन से कोई मतलब नहीं रखा, वो इमोशंस भूल गया और लोगों ने अपनी सारी चीजें दान करी, इसके बावजूद भी उसने लोगों को राशन नहीं दिया। तो वो सारी लाइनें क्रॉस कर चुका है, अब उसके दिल में इमोशन नाम की चीज नहीं है, अब वो गलत तरीके से गेम को खेल रहा है। तो वहां पर अविनाश के बारे में बोलती नायरा बनर्जी नजर आती हैं। अगला क्वेश्चन किया जाता है कि रजत के साथ आपकी फाइट हुई थी और शहजादा के साथ भी फाइट हुई थी, तो इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? तो कहती हैं रजत अपने आप को बहुत ताकतवर समझता है और वो सभी से लड़ जाता है, वो ये नहीं देखता है कि लड़का है कि लड़की है, वो सबको बिना मतलब सबसे लड़ने लगता है। ये सारी चीजें बोलती नजर आ रही हैं और कहती हैं कि मैंने तो मजाक मजाक में बोला था, लेकिन रजत ने इस बात को सीरियसली ले लिया और वो मुझसे झगड़ा करने लगा और इसी वजह से उसने मुझे नॉमिनेट किया है। अगर रजत वहां पर कुछ अच्छा गेम नहीं खेल रहा, केवल वो अपनी ताकत दिखा रहा है। अगला क्वेश्चन इनसे किया जाता है कि आपकी नजर में इस समय घर पे टॉप थ्री कौन है? तो कह रही मैं ज्यादा कुछ तो टॉप थ्री के बारे में नहीं कहना चाहूंगी, लेकिन विवियन, शहजादा और चाहत टॉप थ्री में रहेंगे। वैसे डिजर्व तो मैं भी करती हूं, लेकिन मुझे अनफेयर तरीके से घर से बाहर कर दिया गया है, नहीं तो मैं भी टॉप थ्री में ही नजर आती। तो ये बोलती नजर आ रही है वहां पर नायरा बनर्जी। तो मैडम आप तो नहीं होती खैर फिलहाल, लेकिन आपको लग रहा है अच्छी बात है। लास्ट क्वेश्चन इनसे किया जाता है कि आ, आपकी नजर में घर पे विनर कौन है? तो यहाँ पर एक कहती नजर आ रही है कि आ, विनर वैसे तो आ, मेरी नजर पे विवियन को विनर बनना चाहिए, क्योंकि उसके अंदर विनिंग एटीट्यूड दिखाई देता है। तो ये विवियन डिसेना को विनर के रूप में दिखाना चाहती हैं या विवियन के विवियन को ये एक विनर की तरीके से प्रेजेंट करना चाह रही हैं यहाँ पर नायरा बनर्जी। तो इस तरीके से नायरा से कुछ ये बातें हुई। बाकी bigg boss 18 की एक एक अपडेट के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर जरूर लीजिएगा। मिलेंगे फिर किसी नए वीडियो के साथ। नमस्कार।